हेलो एवरीवन, अगर आप Flipkart में शॉपिंग करते हैं तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो ध्यान से देखिएगा और कुछ समझ में ना आए तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, मैं वहीं पे आपको एक्सप्लेन कर लूँगा और बातचीत वहीं पे कर लूँगा, ठीक है। तो बात यह है कि जब आप Flipkart में शॉपिंग करते हैं और और आप इससे पहले बहुत ज़्यादा रिटर्न कर चुके हैं, तो जब आप ऑर्डर करते हैं ना तो वहीं पर आपको लिखा हुआ रहता है कि आपको पच्चीस रुपये या फिर पचास रुपये फ़ाइन या फिर रिटर्न चार्ज लगेगा अगर आप रिटर्न करते हैं तो वो प्रोडक्ट। तो वो बॉक्स आपको चेक करना पड़ता है, ठीक है। तो जब चेक कर लेते हैं तब आप आपके पास आ गया प्रोडक्ट। फिर जब आप रिटर्न करते हैं तब आपको मतलब वो चार्ज कर लिया जाता है पचास रुपये या फिर पच्चीस रुपये, जब ऑर्डर प्लेस करते वक्त जो बताया गया था वो चार्ज कर लिया जाता है। लेकिन दिक्कत यहीं पे ये आ जाता है कि जो प्रोडक्ट आप लेते हैं तो वो अगर गलत है तो वो सेलर का गलती है, आपका गलती नहीं है, तो आपको रिटर्न तो करना है, तो फिर भी आपको चार्ज लग जाता है। लेकिन कर रहे हैं, ये जो प्रोडक्ट है मैंने रिटर्न किया और मैंने पाँच सौ चौबीस रुपये ही पे किया था और मैं आपको दिखा देता हूँ, पाँच सौ चौबीस रुपये, पाँच सौ चौबीस रुपये आ चुका है। मैंने और एक प्रोडक्ट रिटर्न किया था तो उसका तीन सौ उन्नीस रुपये वो भी आ चुका है, ठीक है। तो मैंने जो पे, पेमेंट जो किया था वही आया है और मुझे भी ये दिखाया जा रहा था कि जब आप रिटर्न करेंगे तो आपसे पचास रुपये कट लिया जाएगा, दोनों प्रोडक्ट में ही दिखाया, लेकिन दोनों प्रोडक्ट में ही नहीं काटा, क्योंकि मैंने कांटेक्ट किया customer care पे और मैंने एक्सप्लेन किया कि ये तो मेरा गलती नहीं है, आप मुझसे क्यों पैसा ले रहे हैं इसका, आप सेलर से समझिए, सेलर मुझे गल, गलत प्रोडक्ट भेजा और अगर आप वेरीफाई करना चाहते तो कर लीजिए।
तो फ्यूचर में अगर कोई प्रोडक्ट आपको रिटर्न करना है तो वहाँ पे आपको जो रीजन होता है ना, रीजन आपको ऐसा सिलेक्ट करना है कि आ, ऐसा लगे Flipkart वालों को कि आपका जो प्रोडक्ट है वो सही से आपको गलत प्रोडक्ट दिया गया है, ठीक है। जैसे कि आ, कोई मानिए कि कोई ब्लूटूथ वॉच या फिर ब्लूटूथ ईयरफोन मंगवाए तो वहाँ पे आपको लिखना है कि ब्लूटूथ जो आपका डिवाइस है वो आपके फ़ोन के साथ कनेक्ट नहीं हो पाता है, मतलब जो सही रीजन है, ठीक है। या फिर आप आपका जो है वो प्रोडक्ट ऑन ही नहीं हो रहा है तो सेलर का गलती है, ठीक है। अगर आप ओपन बॉक्स में प्रोडक्ट लेते हैं और वहाँ पे आप रीजन पे बताते हैं कि आपका जो प्रोडक्ट है वो ब्रोकन, डैमेज ऐसा कुछ है, तो वो तो एक्सेप्ट है करेगा ही नहीं। कोई लॉजिकल रीजन आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है, और जो सही है, ठीक है। आपको आपको ये चीज़ से दूर रहना कि दो चार सौ रुपये के लिए आप कुछ गलत काम करें, Flipkart वालों को लॉस पहुंचाए, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। ऑनेस्टी से काम करना है। तो जो रीजन है तो अगर पक्का तो एकदम हु जो रीजन आपके मतलब रिटर्न करने की जो रीजन है आपका एक्चुअल में, वो तो वहाँ पे लिस्ट नहीं होगा। हर वक्त ऐसा नहीं होता है। कभी कभी ऐसा होता है कि आपका प्रोडक्ट जो है वो आपका साउंड क्वालिटी बहुत ही घटिया है, ठीक है। जो मानिए कि आप हज़ार रुपये में कोई ब्लूटूथ ईयरफोन मंगवाए और जैसा क्वालिटी दे रहा है वो आपको दो सौ रुपये में मिल जाएगा, तो वहाँ पे आप ऐसा नहीं कह सकते कि जो प्रोडक्ट का जो क्वालिटी है वो आपको पसंद नहीं आया। ऐसे सेलेक्ट करेंगे तो आपसे चार्ज ले लिया जाएगा, जो return चार्ज होता है अगर आपको दिखाया गया, या फिर आपका रिटर्न ही कैंसिल कर देगा, ठीक है। तो वहाँ पे आपको ऐसा सेलेक्ट करना है कि वन नहीं हो रहा है, मतलब आप समझ चुके होंगे, ठीक है। तो ऐसा कोई रिलेटेड, लेकिन ऑनेस्टी से रहना है, कोई किसी को ऐसा नहीं करना है, आपको ऑनेस्टी से काम करना है और कोई लॉजिकल रीजन आपको सिलेक्ट करना है ताकि Flipkart वालों को समझ में आए कि सही में आपको आपके साथ गलत हुआ, सेलर जो है आपको गलत प्रोडक्ट भेजा है, तो आपका जो रिफंड अमाउंट है वो बिना कटे बिना डिडक्ट करे हुए आपको मिल जाएगा।
हार्म नहीं पहुँच।
और जब आप रिटर्न कीजिएगा ना तो वहीं पे आपको दिखा दिखा देगा कि आपका जो रिफंड अमाउंट है वो इतना है। तो जो पे किए थे अगर वो सेम अमाउंट है उसके साथ रिफंड अमाउंट तो सही है, अगर कम है तो फिर से आप हेल्प सेक्शन में जाइए, नीड हेल्प वहीं पे नीचे लिखा हुआ रहेगा need help, product order section में जाके आपको मिल जाएगा नीड हेल्प। तो वहाँ पे जाके आप कॉल बैक रिक्वेस्ट कीजिएगा तो आपको कॉल बैक मिल जाएगा। तो आप customer care पे बात करके आप जो है ना, तो बस इतना ही बताना था। और कुछ अगर जानकारी चाहिए आपको तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मैं वहीं पे आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। तो thank you for watching this video, see you soon in the next video, good bye.